Peroxide solution का, और उसके ऊपर तो ट्वेंटी अपॉन में five point six K one. Hello guys, welcome to Horizon Academy, myself Umesh Yadav. तो देखो, हमने कंसंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूशन पहले ही कंप्लीट कर लिया था। उसमें मैंने आपको molarity, molality, normality, formality, mole fraction, mass fraction, parts per million, strength, ये सारी चीज़ें कंप्लीट करा दी हैं। फिर उसके बाद हमने कुछ टिपिकल कंसंट्रेशन टर्म्स थे वो भी मैंने आपको कंप्लीट करा दी है। इसमें आपका क्या था, आपका volume strength of hydrogen peroxide solution है, पर हाइड्रोल सॉल्यूशन है। इसमें स्ट्रेंथ को हम दो तरीके से एक्सप्रेस करते हैं, एक परसेंटेज स्ट्रेंथ में निकालते हैं और एक volume strength निकालते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको करा चुका हूँ। फिर इसके बाद परसेंटेज लेवलिंग ऑफ वॉल्यूम कराया था एंड इसके बाद लास्ट हमने हार्डनेस ऑफ वाटर किया था। ठीक है, वाटर में जो हार्डनेस होती है वो टेम्पररी एंड परमानेंट होती है और उसको रिमूव करने के कुछ मेथड्स होते हैं, वो भी सब हमने कर लिया है। तो जब भी हम हार्डनेस ऑफ वाटर निकालते हैं तो उसे कैल्शियम कार्बोनेट की टर्म्स में निकाला जाता है, है ना। जब भी आप वाटर की हार्डनेस को कैलकुलेट करते हो तो उसे आप कैल्शियम कार्बोनेट की टर्म्स में ही तो निकालते हो और उसे एक्सप्रेस करते हैं पीपीएम या फिर मिलीग्राम पर लीटर में, और दोनों ही क्या होता है, सेम होता है। समझ गए ना। तो ये सारी चीजें हम क्या कर चुके हैं, पहले से कर चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं। आज क्या करने वाले हैं, हम क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो एक एक करके इन सबके ऊपर हम क्वेश्चंस करेंगे। तो देखो, जो हमने नॉर्मल जो कंसंट्रेशन टर्म्स किया था उसके ऊपर मैं क्वेश्चंस करा चुका हूं। जो टिपिकल कंसंट्रेशन टर्म्स हैं, volume strength of hydrogen peroxide solution, अब इसमें स्ट्रेंथ मैंने अभी बताया कि दो तरीके से एक्सप्रेस करते हैं, एक परसेंटेज स्ट्रेंथ होता है और एक volume strength होता है। तो इसके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे और फिर इसके बाद परसेंटेज लेवलिंग ऑफ वॉल्यूम उसके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे और लास्ट फिर हार्डनेस ऑफ वाटर के ऊपर क्वेश्चंस करेंगे। तो आज ही क्लास में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, जो आपका hydrogen peroxide solution है, पर हाइड्रोल सॉल्यूशन है, उसमें percentage strength and volume strength के बेसिस पर क्वेश्चंस करने वाले हैं। फिर इससे नेक्स्ट क्लास में हम क्या करेंगे, परसेंटेज लेवलिंग ऑफ वॉल्यूम के ऊपर क्वेश्चंस करेंगे और फिर उसमें हम हार्डनेस ऑफ वाटर के भी क्वेश्चंस कर लेंगे। ठीक है ना। लेकिन आज ही क्लास में सिर्फ hydrogen peroxide solutions के, के बेसिस पर ही क्वेश्चंस होंगे, मतलब उसके volume strength and percentage strength के ऊपर क्वेश्चंस होंगे। इसी में मिक्सिंग फिर डाइल्यूशन का भी देख लेंगे। ठीक है, तो आज की क्लास में हम बारह क्वेश्चंस करने वाले हैं, इसके बेसिस पे अच्छे क्वेश्चंस हैं। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से, चलो करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो देखो, आपको क्वेश्चन करने से पहले इसके जो मैंने तीन फॉर्मूले लिखवाए थे, इसके जो तीन फॉर्मूले हैं वो आपको पता होने चाहिए। तो सबसे पहला फॉर्मूला क्या लिखवाया था, सबसे पहला फॉर्मूला क्या लिखवाया था मैंने, देखो इधर, पहला फॉर्मूला क्या था आपका, फर्स्ट फॉर्मूला क्या था, percentage strength and volume strength में क्या रिलेशन होता है, परसेंटेज स्ट्रेंथ।
Percentage strength is equal to 17 upon में 56 into volume strength है, इंटू volume strength है। तो percentage strength and volume strength में क्या रिलेशन होता है, ये रिलेशन होता है। तो ये एक पहला फॉर्मूला था। सेकंड फॉर्मूला क्या है आपका, volume strength का मोलारिटी के साथ क्या रिलेशन है एंड फिर उसके बाद नॉर्मेलिटी के साथ क्या रिलेशन। तो टोटल इसके अंदर तीन फॉर्मूले हैं, तो आपको इन्हीं के बेसिस पर क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। तो दूसरा फॉर्मूला क्या था, volume strength, volume strength is equal to eleven point, eleven point two into molarity. तो मोलारिटी के साथ ये रिलेशन होता है और नॉर्मेलिटी के साथ क्या रिलेशन होता है, थर्ड, नॉर्मेलिटी के साथ क्या रिलेशन है, volume strength, volume strength is equal to 5.6 into normality, into normality. आप समझ रहे हो? तो hydrogen peroxide solution में मतलब जब आप वहां पे volume strength या परसेंटेज स्ट्रेंथ पढ़ते हो तो वहां पे टोटल तीन ही फॉर्मूले हैं। एक तो परसेंटेज स्ट्रेंथ और volume strength का रिलेशन है, एक volume strength का मोलारिटी के साथ रिलेशन, और तीसरा आपका volume strength का नॉर्मेलिटी के साथ रिलेशन है। तो टोटल तीन ही फॉर्मूले हैं, तो इन तीनों के ऊपर आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है ना। तो एक एक करके सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो देखो पहला क्वेश्चन देखो, फर्स्ट क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या दे रखा है इसने, फर्स्ट क्वेश्चन में what will be the volume strength of 3.58 normal H2O2 solution. आपको H2O2 solution की नॉर्मेलिटी दे रखी है, ठीक है, normality of, normality of hydrogen peroxide solution, hydrogen peroxide solution की आपको नॉर्मेलिटी दे रखी है, कितनी है भाई, 3.58, इतनी आपको नॉर्मेलिटी दे रखी है। अब आपको बताना है कि इसका volume strength क्या होगा, ठीक है, इसका volume strength क्या होगा। तो सिंपल है, नॉर्मेलिटी वाला जो फॉर्मूला है वो आप लगा लो, तो volume strength क्या हो जाएगा, volume strength is equal to 5.6 into 3.58। अब आप इसे मल्टीप्लाई कर दो, तो मल्टीप्लाई करने पे कितना आएगा ये, 5.6 इंटू 3.58, तो ये मल्टीप्लाई करने पे कितना आ रहा है, 20.048 है, ठीक है, ये इसका volume strength आ रहा है। अब आपको मालूम है कि जब hydrogen peroxide solution का volume strength दे रखा होता है, मतलब एक बॉटल होता है hydrogen peroxide solution का और उसके ऊपर मार्क लिखा होता है, लेबलिंग लिखी होती है, उसका volume strength लिखा होता है। और मैंने इसका मतलब भी आपको पहले बता रखा है कि अगर आप एक M L hydrogen peroxide solution को डिकम्पोज कराते हो, अगर आप एक M L hydrogen peroxide solution को डिकम्पोज कराते हो तो आपको O2 gas at, at S T P condition पे कितना मिलता है, जितना उसका volume strength होता है हमें उतना ही मिलता है, ठीक है। तो इसका volume strength कितना आ रहा है, इसका volume strength कितना है, 20.048 वॉल्यूम है।
ठीक है, इसका क्या मतलब होगा? इसका ये मतलब है कि आपका ऑक्सीजन गैस जो है वो 20.048 ml प्रोड्यूस होता है एट एसटीपी कंडीशन पर from 1 ml of hydrogen peroxide solution से। ठीक है ना, आपका ऑक्सीजन गैस इतना ml प्रोड्यूस होता है कहां से? 1 ml of hydrogen peroxide solution से, लेकिन किस कंडीशन पे? एट एसटीपी कंडीशन पे। समझ गए? तो ये चीजें हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है ना। सबको समझ में आ गया? तो कौन सा इसका ऑप्शन करेक्ट है? बी ऑप्शन करेक्ट है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, फटाफट नोट करो, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। चलो सेकंड क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो, सेकंड क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन में क्या कहता है, the strength of 30 volume hydrogen peroxide in terms of normality. मतलब आपको यहाँ पे volume Strenth दे रखा है और आपको क्या निकालना है, इसकी नॉर्मेलिटी निकालनी है। तो आपको volume Strenth का, volume Strenth का नॉर्मेलिटी के साथ क्या रिलेशन होता है वो फॉर्मूला आपको मालूम है, क्या होता है, 5.6 इंटू नॉर्मेलिटी, 5.6 इंटू नॉर्मेलिटी। ठीक है, अब आपको नॉर्मेलिटी चाहिए, normality, normality is equal to क्या हो जाएगा, volume Strenth अपॉन में 5.6 हो जाएगा। समझ रहे हो? तो volume Strenth आपको क्वेश्चन में गिवन है, कितना है, 30 है, अपॉन में 5.6 है। अब आप इसे डिवाइड करके सॉल्व कर लो, तो डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, 30 डिवाइडेड बाय 5.6 है, तो ये कितना आ जाएगा आपका 5.357 नॉर्मल है। ठीक है, आपकी नॉर्मेलिटी कितनी आ रही है, 5.357 नॉर्मेलिटी आ रही है। तो देख लो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, पहला ऑप्शन करेक्ट है। समझ रहे हो? तो बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। अगर आपका देखो कंसंट्रेशन जो मैंने टर्म्स कराई थी, molarity, normality, molality, mole fraction, mass fraction, parts per million, जो ये मैंने नॉर्मल कंसंट्रेशन टर्म्स कराया था, अगर आपके उसके सारे कंसेप्ट क्लियर हैं, वो आपको अच्छे से अगर समझ में आ गया है, तो इसमें कोई दिक्कत ही नहीं होने वाली है। ठीक है ना। जब भाई आपका मोल कंसेप्ट आपका अगर अच्छे से आपका क्लियर है तो इसमें क्या ही दिक्कत है बताओ। टोटल तीन ही तो फॉर्मूले हैं, आप उन तीन फॉर्मूले को याद रखो। ठीक है, अगर मिक्सिंग का आएगा तो मिक्सिंग के अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, डाइल्यूशन का आएगा तो डाइल्यूशन के अकॉर्डिंग करेंगे। अब ऐसा तो है नहीं कि ये नई चीज है मिक्सिंग और डाइल्यूशन, ये चीज तो हम नॉर्मल कंसंट्रेशन टर्म्स में भी कर चुके हैं। ठीक है ना। देखो यहाँ पे भी आपका मिक्सिंग और डाइल्यूशन आएगा और आपको वही कंसेप्ट अप्लाई करना है जो आप पहले लगाते थे, यहाँ कोई नया चीज तो लगेगा नहीं, बस ये तीन फॉर्मूले एक्स्ट्रा आपके हैं। ठीक है, समझ रहे हो? नोट करो इसे और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं फिर।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the percentage strength है। अब देखो ये परसेंटेज स्ट्रेंथ के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। आपको स्ट्रेंथ का मतलब पता ही है कि एक litre volume of the solution के अंदर सल्यूट का जितना अमाउंट, अमाउंट मतलब ग्राम में, जितने सल्यूट का जितना मास प्रेजेंट होता है उसे हम क्या बोलते हैं, स्ट्रेंथ बोलते हैं। लेकिन परसेंटेज स्ट्रेंथ अगर निकालना है तो आपको चेक करना पड़ता है कि 100 M L volume of the solution के अंदर सल्यूट का कितना अमाउंट प्रेजेंट है, उसी को हम परसेंटेज स्ट्रेंथ कहते हैं। बात समझ रहे हो? तो आपको यहाँ पे परसेंटेज स्ट्रेंथ निकालना है और आपको volume strength दे रखा है, तो आपको पहला वाला फॉर्मूला ही लगाना है। तो percentage strength, percentage strength, percentage strength का volume strength के साथ क्या रिलेशन होता है, 17 अपॉन में 56 है, इनटू volume strength कितना है, 11.2 है। अब आप इसे सॉल्व कर लो, ठीक है। देखो डेसिमल हटाओगे 10 नीचे आ जाएगा, इससे काटोगे तो ये क्या हो जाएगा आपका 2 हो जाएगा, तो ये कितना आ गया आपका 3.4 आ गया। कितना आ गया, 3.4 आ गया। बात समझ रहे हो? तो परसेंटेज स्ट्रेंथ इस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही है, 3.4, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट है मेरा, बी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है अगले क्वेश्चन में, calculate the number of moles and weight of O2 produced on heating 1.12 litres of 10 volume of H2O2 at STP। भाई यहाँ पे आप देखो इसका वॉल्यूम भी दे रखा है और इसका volume strength भी दे रखा है। सबसे पहले तो जो volume strength दे रखा है उसका मतलब क्या होता है, मैंने आपको volume strength का मतलब बता रखा है। तो volume strength जो आपको दे रखा है, volume strength है, volume strength of hydrogen peroxide solution, volume strength of hydrogen peroxide solution है। hydrogen peroxide solution का जो volume strength है वो आपको कितना दे रखा है, 10 वॉल्यूम दे रखा है। अब इसका मतलब क्या होता है, मींस that, means that कि आपका 10 M L, 10 M L O two produce होता है from 1 M L of hydrogen peroxide solution से। देखो जब आप hydrogen peroxide का कंप्लीट डिकम्पोजिशन करते हो, कंप्लीट डिकम्पोजिशन है, ठीक है, तो एक मोल पे आपको आधा मोल O2 मिलता है, आधा मोल O2 मिलता है, ठीक है। अब वो गैस है, हमें पता है कि किसी भी गैस का एक मोल एसटीपी कंडीशन पर कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है, 22.4 लीटर्स ऑक्यूपाई करता है। तो आधा मोल उसका प्रोड्यूस हो रहा है, तो एसटीपी कंडीशन पर उसका कितना वॉल्यूम होगा, 11.2 लीटर्स होगा, समझ रहे हो। तो hydrogen peroxide solution के, hydrogen peroxide के डिकम्पोजिशन से आपको O2 का आधा मोल प्रोड्यूस मिलता है, आधा मोल मिलता है, ठीक है। या फिर आप कह सकते हो कि 11.2 लीटर्स प्रोड्यूस होता है, 11.2 लीटर्स आपका प्रोड्यूस होता है। तो ये सारी चीजें मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। तो इस 10 वॉल्यूम का मतलब क्या है, इसका मतलब है कि 10 M L of, 10 M L of O two gas, 10 M L of O two gas is produced, O2 gas is produced from 1 ml of from 1 ml of hydrogen peroxide solution, from hydrogen peroxide solution. ठीक है, आप चाहो तो इसे लीटर में भी लिख सकते हो। लीटर में अगर लिखोगे तो क्या लिखोगे कि आपका 10 litre of O2 gas produce होता है from 1 litre of hydrogen peroxide solution. भाई 10 वॉल्यूम का क्या मतलब होता है कि आपका hydrogen peroxide solution के एक वॉल्यूम, एक वॉल्यूम मतलब या तो एक एमएल या तो एक लीटर, ठीक है। तो एक वॉल्यूम से आपका O2 का कितना वॉल्यूम प्रोड्यूस होता है, जितना उसका volume strength होता है, 10 वॉल्यूम लिखा है तो या तो 10 एमएल, एमएल में लिखोगे तो एमएल में चलेगा 10 एमएल, या फिर 10 लीटर्स एट एसटीपी कंडीशन पे on complete decomposition of hydrogen peroxide solution है और hydrogen peroxide है, ठीक है ना। hydrogen peroxide के डिकम्पोजिशन से आपको O2 मिलता है, ठीक है। तो आप इसे लीटर में भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक लीटर में एक लीटर hydrogen peroxide solution से एक litre, one litre of hydrogen peroxide solution, ठीक है। अगर मैं hydrogen peroxide solution का एक लीटर लेता हूं तो आपको O2 गैस कितना मिलता है, 10 लीटर्स मिलता है। कितना, 10 लीटर्स, समझ रहे हो, 10 लीटर्स मुझे मिल रहा है, ठीक है। अब आ जाओ आगे, देखो इधर, तो मुझे क्या करना है, 1.12 लीटर्स में पता करना है कि भाई O2 का कितने नंबर मोल्स होंगे और उसके कॉरस्पॉन्डिंग उसका वेट क्या होगा, ठीक है। तो एक लीटर hydrogen peroxide solution में आपका ऑक्सीजन गैस के 10 बॉल, 10 लीटर्स हैं, तो 1.12 लीटर्स में कितना होगा, ठीक है। hydrogen peroxide solution के 1.12 लीटर्स में कितना होगा, एक में इतना है तो इतने में निकाल लो मल्टीप्लाई करके, तो कितना आ जाएगा 10 इंटू वन पॉइंट वन टू, ठीक है। तो डेसिमल अगर इधर शिफ्ट करूंगा तो 10 से 10 कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा मेरा 11.2 लीटर्स आ जाएगा, 11.2 लीटर्स। तो आपका hydrogen peroxide solution के इतने वॉल्यूम में, hydrogen peroxide solution के इतने वॉल्यूम में आपका ऑक्सीजन गैस कितना प्रेजेंट है, 11.2 लीटर्स प्रेजेंट है, ठीक है। अब आप इसके मोल्स निकाल लो, तो number of moles of O2 क्या हो जाएगा, गिवन वॉल्यूम 11.2 डिवाइडेड बाय 22.4, तो ये कितना आ गया आपका, हाफ आ गया, मतलब 0.5 मोल्स आ गए, 0.5 मोल्स, ठीक है। तो नंबर ऑफ मोल्स तो मुझे निकल आए, लेकिन ऑक्सीजन गैस का वेट क्या होगा, देखो एक में एक मोल का वेट कितना होता है, मोलर मास मतलब 32 ग्राम, तो आधे मोल का वेट क्या होगा, 16 ग्राम, तो फिर इसका आंसर क्या हो गया आपका 16 ग्राम। तो आधे मोल का वेट क्या हो जाएगा, 16 ग्राम। एक मोल का वेट हमेशा मोलर मास होता है, तो ऑक्सीजन गैस का मोलर मास कितना है, 32 ग्राम है, जो कि एक मोल का मास है। यहाँ पे आधे मोल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो आधे मोल्स का वजन कितना होगा, वेट कितना होगा, 16 ग्राम होगा। तो इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन समझ में आ गया आपको, नोट करो फटाफट, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कर लिया सबने नोट? एक बार उधर जरा इसको नीचे ही कर देता हूं थोड़ा, ठीक है ना, ताकि आप स्क्रीनशॉट अच्छे से ले लो।
ठीक है, अब ले लो इसका स्क्रीनशॉट, ले लिया सबने। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अब। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो जरा। अगला क्वेश्चन क्या है, a volume of 50 M L of 20 volume of hydrogen peroxide solution है। मतलब आपको hydrogen peroxide solution का 20 वॉल्यूम मतलब volume strength दे रखा है, और आपको यहाँ पे क्या है लिखा है, इसका वॉल्यूम भी लिखा हुआ है, a volume of 50 M L of ये, ठीक है। इसको हम मिक्स कर रहे हैं 50 M L of 10 volume of hydrogen peroxide solution. मतलब यहाँ पर आपको hydrogen peroxide solution के, hydrogen peroxide के दो सॉल्यूशन दे रखे हैं, hydrogen peroxide के दो सॉल्यूशन दे रखे हैं। कौन कौन सा दे रखा है, एक आपको दे रखा है, एक आपको दे रखा है 50 M L of, 50 M L of 20 volume, 20 volume of hydrogen peroxide solution है, ऑफ hydrogen peroxide solution है, ठीक है। प्लस दूसरा क्या आपका 50 एम एल ऑफ, सेम ही तो है, बस यहाँ पे इसका volume strength अलग है। इसका volume strength कितना है, 20 है, और इसका volume strength कितना है, 10 है। तो 50 M L of 10 volume, 10 volume of hydrogen peroxide solution, hydrogen peroxide solution. तो hydrogen peroxide के आप दो सॉल्यूशंस को क्या कर रहे हो, मिक्स कर रहे हो, ठीक है। तो मिक्सिंग का लगेगा फॉर्मूला, है ना। अब मिक्सिंग का फॉर्मूला आप पहले पढ़ चुके हो, ठीक है। अब इसके लिए आप क्या करो, इसकी कंसंट्रेशन मतलब इसकी या तो मोलारिटी निकालो या तो नॉर्मेलिटी निकालो, और फिर वहां पे मिक्सिंग का फॉर्मूला निकाल लो। तो हम नॉर्मेलिटी निकाल लेते हैं, क्या निकाल लेते हैं, नॉर्मेलिटी निकाल लेते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे इसका volume strength तो दे ही रखा है, तो इससे आप इसकी नॉर्मेलिटी निकाल सकते हो। तो सपोज करो इसकी नॉर्मेलिटी क्या है, एन वन है, इसकी नॉर्मेलिटी क्या है, एन वन। तो नॉर्मेलिटी क्या हो जाएगी, volume strength अपॉन में 5.6 है, तो 20 अपॉन में 5.6। मैं इसको ऐसे ही छोड़ देता हूँ, सॉल्व नहीं कर रहा। और इसका वॉल्यूम तो मुझे दे ही रखा है, we one कितना है, 50 है, 50 एम एल। यहां से इसकी नॉर्मेलिटी निकाल लो, इसको इसकी नॉर्मेलिटी मैं एन टू ले लेता हूं, तो इसकी नॉर्मेलिटी क्या हो जाएगा, volume strength अपॉन में 5.6 है, तो volume strength है 10 है अपॉन में 5.6 है, ठीक है। और इसका वॉल्यूम कितना दे रखा है, we to, ये भी 50 एम एल दे रखा है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इन दोनों सॉल्यूशंस को मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद जो आपको रिजल्टिंग सॉल्यूशन मिलता है, फाइनल सॉल्यूशन मिलता है, उस फाइनल सॉल्यूशन रिजल्टिंग सॉल्यूशन का volume strength निकालना है। तो मैं क्या करता हूँ, उस फाइनल सॉल्यूशन रिजल्टिंग सॉल्यूशन का नॉर्मेलिटी निकाल लेता हूँ और फिर उसके कोरस्पॉन्डिंग में उसका volume strength निकाल लूंगा, ठीक है। तो पहले आप फाइनल सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी निकाल लो। तो फाइनल सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी क्या हो जाएगी, फाइनल सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी क्या हो जाएगी, वो आपको फॉर्मूला पता है, N one V one plus में N two V two upon में वी वन प्लस में वी टू, यही होता है, ठीक है। अब सारी वैल्यू आप पुट कर दो। अब यहाँ पर देखो वॉल्यूम आप एम एल में भी लिख सकते हो, पर अगर आप वॉल्यूम को एम एल में लिख रहे हो तो सारे वॉल्यूम आप एम एल में लिखोगे, ऐसा नहीं कि आप एक, एक को एम एल में और दूसरे को लीटर में लिखोगे, ठीक है ना, ये ध्यान में रखना। अगर एम एल में लिखना है तो एम एल में लिखो, लीटर में लिखना है लीटर में लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो अगर आप एम एल को लीटर में चेंज करोगे तो थाउजेंड से डिवाइड करोगे, तो ये थाउजेंड से सब में डिवाइड होगा ना, तो यहाँ भी थाउजेंड से डिवाइड होगा, यहाँ पे भी थाउजेंड से डिवाइड होगा, तो थाउजेंड से थाउजेंड कैंसिल हो जाएगा, तो इस आपका सेम ही आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आप वॉल्यूम को एम एल में ही पुट कर दो, तो पुट कर दो सारी वैल्यूज। एन वन की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी अपॉन में फाइव पॉइंट सिक्स इंटू वॉल्यूम कितना है फिफ्टी प्लस ये कितना है एन टू, टेन अपॉन में फाइव पॉइंट सिक्स इंटू ये है फिफ्टी अपॉन में वी वन प्लस में वी टू, मतलब कितना हो गया हंड्रेड हो गया, हंड्रेड। अब देखो फाइव पॉइंट सिक्स जो है वो इसका एलसीएम आएगा और वो नीचे आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा आपका, और ऊपर ये मल्टीप्लाई करूंगा ट्वेंटी को फिफ्टी से, तो ये तो हो गया हजार, ऊपर क्या हो गया आपका हजार, और ये कितना हो गया आपका पाँच सौ, मतलब पंद्रह सौ हो जाएगा। अपॉन में फाइव पॉइंट सिक्स नीचे आ गया इंटू हंड्रेड, ये आ गया आपका, ठीक है। तो ये हो गया आपका पंद्रह सौ, पंद्रह सौ अपॉन में, अब इसका डेसिमल हटाऊंगा तो दस नीचे आएगा और टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना हो गया पाँच सौ साठ हो गया, पाँच सौ साठ, ठीक है। तो फाइनल सॉल्यूशन की जो नॉर्मेलिटी है वो कितनी आ रही है, इतनी आ रही है। हम इसको सॉल्व नहीं कर रहे हैं क्योंकि मुझे फाइनल सॉल्यूशन, रिजल्टिंग सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी नहीं पूछ रहा है वो, वो क्या पूछ रहा है कि फाइनल सॉल्यूशन जो बना है, जो रिजल्टिंग सॉल्यूशन मिला है इन दो hydrogen peroxide solutions के मिलाने के बाद, उस फाइनल सॉल्यूशन की आपको volume strength बतानी है, ठीक है। उस फाइनल सॉल्यूशन का volume strength क्या होगा वो निकालना है। तो अब निकाल लो, नॉर्मेलिटी आ गई है, तो volume strength कैसे निकालते हैं, volume strength is equal to five point six, five point six into normality. अब आपको फाइनल सॉल्यूशन की, ये फाइनल सॉल्यूशन का आपको volume strength निकालना था, इसलिए आप यहाँ पे नॉर्मेलिटी कौन सी पुट करोगे, जो फाइनल सॉल्यूशन, जो रिजल्टिंग सॉल्यूशन की जो आपने नॉर्मेलिटी निकाली है वो आप पुट करोगे। तो ये कितना आ जाएगा फाइव हंड्रेड और सॉरी फिफ्टीन हंड्रेड अपॉन में फाइव सिक्सटी आ जाएगा, ठीक है। तो देखो ये कट गया जीरो, डेसिमल हटाऊंगा तो एक जीरो से एक जीरो ये भी कैंसिल हो जाएगा, फिफ्टी सिक्स से फिफ्टी सिक्स कैंसिल हो गया, ठीक है। तो volume strength कितना आ गया, volume strength is equal to मेरा फिफ्टीन वॉल्यूम आ गया। ये मेरा फाइनल सॉल्यूशन का volume strength हो जाएगा फिफ्टीन वॉल्यूम। तो देख लो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, आपका सी ऑप्शन करेक्ट है, फिफ्टीन वॉल्यूम। समझ गए? कोई दिक्कत किसी को इसमें? सबको समझ आ गया? नोट कर लो, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
ठीक है ना। तो मिक्सिंग का ही फॉर्मूला लगा है यहाँ पर। वैसे तो hydrogen peroxide solution में जो मैंने आपको फॉर्मूले कराए थे वो तो लग ही रहे हैं, ठीक है, लेकिन इसमें मिक्सिंग और डाइल्यूशन वाला भी आ सकता है। तो मिक्सिंग और डाइल्यूशन हम पहले ही कर चुके हैं, तो जो कंसेप्ट आप वहां पे लगाते हो वही कंसेप्ट यहाँ पे भी लगाओगे आप। मिक्सिंग और डाइल्यूशन का तो एक ही मतलब होता है, ठीक है ना। मिक्सिंग में क्या करते हो आप, दो या उससे ज्यादा solutions को मिक्स करते हो, लेकिन वो सेम टाइप के solutions होते हैं जिसमें सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट आपके सेम होते हैं, जैसे मोलारिटी में करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे आप hydrogen peroxide के दो solutions को मिक्स कर रहे हो, तो hydrogen peroxide के दो solutions को मिक्स कर रहे हो आप, ठीक है ना। तो मिक्स करने के बाद आपको फाइनल सॉल्यूशन मिला, उस फाइनल सॉल्यूशन की आपने नॉर्मेलिटी निकाल ली, अब उसके रिस्पेक्ट में फिर हमने उस फाइनल सॉल्यूशन का volume strength निकाल दिया, ठीक है। जब डाइल्यूशन का आएगा, डाइल्यूशन का भी हम ऐसे करेंगे, आपको डाइल्यूशन के बारे में सब कुछ बता ही रखा मैंने, ठीक है। तो जब डाइल्यूशन का आएगा तो एक बार फिर से देख लेंगे, ठीक है। इसे नोट करो, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कर लिया सबने नोट, आगे बढ़ते हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखो, ये आपका डाइल्यूशन के ऊपर आ गया। डाइल्यूशन, डाइल्यूशन क्वेश्चन देखो, 100 ml of each of three samples of hydrogen peroxide labelled 2.8 volume, 5.6 volume, 22.4 volume are mixed and then diluted with an equal volume of water, ठीक है। अब यहाँ पे देखो hydrogen peroxide के तीन सैंपल दे रखे हैं, hydrogen peroxide solution के तीन सैंपल दे रखे हैं और तीनों का आपको volume strength दे रखा है और तीनों सैंपल का आप 100 ml 100 ml volume add कर रहे हो, ठीक है। तो इन तीनों का टोटल कितना हुआ, 300 हुआ। और वो आगे कहता है कि आप then diluted with an equal volume of water, मतलब आप क्या कर रहे हो, जितना उसका वॉल्यूम है 300 ml, आप उतना ही वॉल्यूम ऑफ वाटर ऐड कर रहे हो, आप उतना ही वॉल्यूम वाटर ऐड कर रहे हो, ठीक है। तो जो आपको फाइनल सॉल्यूशन मिलेगा उसका वॉल्यूम कितना होगा, 600 ml होगा। 300 तो आपका तीन सैंपल का हो गया और उतना ही वॉल्यूम ऑफ वाटर आपने ऐड कर दिया, लिखा है ना इसमें, then dilution with equal volume of water, equal volume of water. तो जितना उस तीन सैंपल का वॉल्यूम, जितना उस तीन सैंपल का वॉल्यूम है उतना ही वॉल्यूम ऑफ वाटर हम उसमें डाइल्यूट कर रहे हैं, ठीक है, ऐड कर रहे हैं, समझ रहे हो। तो मिक्सिंग का भी है, डाइल्यूशन का भी है। तो तीन सैंपल है मेरे पास, एक है मेरा 2.8 वॉल्यूम प्लस एक है मेरा 5.6 वॉल्यूम प्लस एक है मेरा 22.4 वॉल्यूम, कोई दिक्कत नहीं है। तो तीनों से क्या करते हैं हम, इसकी नॉर्मेलिटी निकाल लेते हैं। तो पहले यहां से इसकी नॉर्मेलिटी बताओ, एन वन, एन वन, इसकी नॉर्मेलिटी एन वन ले लेता हूं। तो ये क्या हो जाएगा, 2.8 अपॉन में 5.6 है, ठीक है। इसका बताओ एन टू क्या हो जाएगा, 5.6 अपॉन में 5.6 है, ये हो गया। एन थ्री, एन थ्री क्या हो जाएगा, 22.4 अपॉन में 5.6 हो गया। तो ये इस, इस तीनों की नॉर्मेलिटी हमने निकाल ली है और तीनों का वॉल्यूम हमें दे रखा है। इसका वॉल्यूम कितना है भाई, तीनों का ईच, ईच सैंपल का 100 एम एल ऐड कर रहे हो, ईच सैंपल, तीनों सैंपल का 100 100 एम एल आप ऐड कर रहे हो। तो इसका 100 एम एल, इसका भी 100 एम एल।
Hundred M L, hundred M L, V three is equal to hundred M L. समझ गए? अब आप क्या कर रहे हो, अब जो आपको वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन मिला है हंड्रेड हंड्रेड प्लस हंड्रेड कितना हुआ, थ्री हंड्रेड हुआ। अब इतना ही वॉल्यूम ऑफ वाटर आप ऐड कर रहे हो, इतना ही वॉल्यूम ऑफ वाटर ऐड कर रहे हो, तो आपको फाइनल सॉल्यूशन का वॉल्यूम कितना मिलेगा, छह सौ मिलेगा। ठीक है, तो लगाओ फॉर्मूला। तो फाइनल सॉल्यूशन की हम क्या करते हैं, नॉर्मेलिटी निकाल लेते हैं। तो फाइनल सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी निकल जाएगी तो फिर हम उसका वहां से उसका volume strength निकाल लेंगे। तो निकालो जरा, तो फाइनल सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी क्या हो जाएगी, N one into V one plus N two into V two plus में N three into V three upon में वी वन प्लस में वी टू, ठीक है, प्लस में वी थ्री। और डाइल्यूशन किया है, और कितना डाइल्यूशन ऑफ वाटर के आप ऐड कर रहे हो, वाटर का कितना वॉल्यूम ऐड कर रहे हो, तीन सौ। जितना इस, जितना इन तीनों सैंपल का है टोटल, जितना इन तीनों सैंपल का है टोटल तीन सौ एम एल, उतना ही वॉल्यूम ऑफ वाटर हम ऐड कर रहे हैं, तो तीन सौ ऐड कर दिया। ठीक है, अब सारी वैल्यू पुट कर दो, तो ये क्या हो जाएगा आपका टू पॉइंट एट अपॉन में five point six into hundred plus five point six upon में five point six into hundred plus twenty two point four upon में फाइव पॉइंट सिक्स इंटू हंड्रेड। ठीक है, डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय कितना आ जाएगा आपका, तीन सौ ये है, तीन सौ ये है, तो टोटल कितना हो गया छह सौ। कितना हो गया छह सौ। अब देखो फाइव पॉइंट सिक्स जो होगा इसका एलसीएम आ जाएगा और ये नीचे आ जाएगा। ठीक है, ये आपका नीचे आ जाएगा। चलो अब देखो जरा, तो देखो फाइव पॉइंट सिक्स तो नीचे आ गया। ठीक है, अब यहां से डेसिमल हटाऊंगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, तो ये कितना हो गया मेरा दो सौ अस्सी प्लस ये कितना हो जाएगा मेरा पाँच सौ साठ, पाँच सौ साठ प्लस ये कितना हो जाएगा मेरा, ये हो जाएगा टू टू फोर जीरो। ठीक है, अपॉन में, अपॉन में कितना हो गया फाइव पॉइंट सिक्स इंटू छः सौ, ये हो जाएगा। अब इन तीनों को ऐड करो, इन तीनों को ऐड करो, तो ऐड करने पे कितना आ जाएगा ये दो सौ अस्सी प्लस पाँच सौ साठ प्लस टू टू फोर जीरो, तो ये आ गया मेरा थ्री जीरो एट जीरो अपॉन में फाइव पॉइंट सिक्स इंटू छः सौ। ठीक है, ये आ रहा मेरा। तो फाइनल सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी क्या आ रही है, ये आ गई है। अब आप क्या करोगे, इसका volume strength निकालोगे, तो volume strength का फॉर्मूला लगा लो। तो volume strength is equal to five point six into normality. Normality कितनी आई फाइनल सॉल्यूशन की, थ्री जीरो एट जीरो अपॉन में फाइव पॉइंट सिक्स इंटू छः सौ इंटू छः सौ। तो फाइव पॉइंट सिक्स से फाइव पॉइंट सिक्स कैंसिल हो गया, इसलिए मैं इसको यहाँ पे ऐसा सॉल्व नहीं कर रहा था ताकि ये कैंसिल हो जाए। ठीक है, ये कैंसिल हो गया। अब बाकी का इसे सॉल्व कर लो इसे, अब 308 को डिवाइड करो 60 से, 308 को डिवाइड करो 60 से, डिवाइडेड बाय 60, तो ये कितना आ जाएगा 5.13 ये आ रहा है। मतलब इसका जो volume Strenth है 5.13 वॉल्यूम, ये इसका volume Strenth है, ठीक है, 5.13 volume Strenth है, ये इसका volume Strenth है। कोई दिक्कत किसी को इसमें? सबको समझ आ गया? तो ये मिक्सिंग का भी है, डाइल्यूशन का भी है, मिक्सिंग का भी है, डाइल्यूशन का भी है, ठीक है। चलो नोट करो और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, करो फटाफट जल्दी से। कर लिया नोट सबने? आ जाओ अगला क्वेश्चन। देखो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, 20 ml of hydrogen peroxide solution is reacted with 80 ml if 0.05 molar KMnO4 in acidic medium. अब थोड़ा अलग टाइप का है क्वेश्चन, यहाँ पे hydrogen peroxide solution की रिएक्शन करा रहा हूँ किसके साथ, KMnO4 के साथ, पोटेशियम परमैंगनेट के साथ, और वो भी एसिडिक मीडियम में। तो कह रहा है कि then what is the volume strength of hydrogen peroxide. तो बताओ hydrogen peroxide का volume Strenth क्या होगा। अगर मैं नॉर्मेलिटी निकाल लेता हूं तो मैं volume Strenth निकाल लूंगा, ठीक है ना, बात समझ रहे हो। देखो इसमें क्या आपको रिएक्शंस याद रखनी पड़ेंगे, रिएक्शंस है कि KMnO4 hydrogen peroxide से किस तरीके से रिएक्शन करता है। अब देखो KMnO4 जो होता है वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, तो वो क्या करेगा, hydrogen peroxide को क्या करेगा भाई, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे KMnO4 जो है वो एज ए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है, और जो hydrogen peroxide है वो आपका एज ए रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है। तो KMnO4 acidic medium में कन्वर्ट होता है Mn2 positive में, और इलेक्ट्रॉन्स का जो चेंज आता है वो कितना आता है, एक के लिए पांच का चेंज आता है, ठीक है, एक के लिए पांच का चेंज आता है, बात समझ रहे हो। और जो hydrogen peroxide है, hydrogen peroxide वो कन्वर्ट होता है किसमें, O2 में, क्योंकि वो एज ए रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है, तो वो कन्वर्ट होगा O2 में। तो आप रिएक्शन लिख लो, रिएक्शन लिख लो, KMnO4, KMnO4 hydrogen peroxide से रिएक्शन करता है इन एसिडिक मीडियम में, इन एसिडिक मीडियम में, मैं, मुझे बैलेंसिंग से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि मैं इसे नॉर्मेलिटी से सॉल्व करूंगा, इक्विवेलेंट से सॉल्व करूंगा, तो मुझे बैलेंसिंग से कोई मतलब नहीं है। हाँ, एन फैक्टर की अगर जरूरत पड़ेगी तो एन फैक्टर निकाल लेंगे, ठीक है। तो एसिडिक मीडियम में जो मैग्नीज होता है, ये पोटेशियम परमैंगनेट है, यहाँ पे ये प्लस सेवन के ऑक्सीडेशन स्टेट पर है, इस पर है प्लस सेवन के ऑक्सीडेशन स्टेट पर है, ठीक है। और ये प्लस सेवन से कन्वर्ट होता है किसके अंदर, ये प्लस सेवन से कन्वर्ट होता है एम एन टू पॉजिटिव में, एसिडिक मीडियम में। और ये आपका hydrogen peroxide जो है, hydrogen peroxide है, ये आपका क्या कर जाता है, ऑक्सीडाइज कर जाता है ऑक्सीजन में, ठीक है।
अब यहां से इसका एन फैक्टर निकाल लेते हैं जरा। देखो प्लस सेवन से किस में गया, प्लस टू में गया, प्लस सेवन से प्लस टू में, मतलब रिडक्शन हो रहा है। डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन नंबर मतलब रिडक्शन होता है, ठीक है भाई। रिडक्शन होगा ही क्योंकि ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो दूसरे को ऑक्सीडाइज करेगा, खुद क्या होगा, खुद तो रिड्यूस ही होगा ना। और hydrogen peroxide as a reducing agent की तरह काम कर रहा है। ये आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और ये आपका रिड्यूसिंग एजेंट है। तो hydrogen peroxide क्या कर रहा है, के एम एन ओ फोर को रिड्यूस कर रहा है, एसिडिक मीडियम में कन्वर्ट होता है एम एन टू पॉजिटिव में, ठीक है। अब एक, एक एटम के लिए, एक एटम के लिए देखो, एक मैंगनीज के लिए कितने इलेक्ट्रॉन्स का चेंज आ रहा है, पांच का चेंज आ रहा है। तो एक मोल में टोटल चेंज कितना आया, क्योंकि जब भी हम एन फैक्टर निकालते हैं तो एक मोल कंपाउंड के लिए चेक करते हैं कि भाई आपका आ, कितने इलेक्ट्रॉन्स का चेंज हो रहा है, मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स लॉस्ट और गेन कितने हुए हैं, ठीक है ना, बात समझ रहे हो। अब वो लॉस भी हो सकता है, गेन भी हो सकता है, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, क्योंकि के एम एन ओ फोर क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, तो रिड्यूस मतलब वहां पे वो पांच इलेक्ट्रॉन्स क्या करेगा, गेन करेगा, तभी तो वो प्लस टू में कन्वर्ट होगा, ठीक है। तो उसमें नहीं जा रहा, तो इसका एन फैक्टर कितना है मेरा, पांच है, क्योंकि पांच का ही चेंज आ रहा है। कितना है, पांच का चेंज, एक मोल कंपाउंड के लिए पांच का चेंज है, ठीक है। पर याद रखना, अगर एक मोल कंपाउंड के अंदर मैग्नीज अगर एक से ज्यादा होते हैं, मैग्नीज अगर एक से ज्यादा होते हैं, तो आप फिर उन, उन सभी के लिए, सभी मैग्नीज के लिए, सभी मैग्नीज आइटम्स के लिए आप चेंज कैलकुलेट करते हैं, ठीक है ना। पर एक मोल कंपाउंड के लिए ही देखा जाता है, एक मोल कंपाउंड के लिए ही। जैसे कि यहाँ पे देखो जरा, यहाँ पे आपका ऑक्सीजन जो है वो परऑक्साइड है, और जब भी ऑक्सीजन परऑक्साइड में होता है तो हर एक ऑक्सीजन पे माइनस वन का चार्ज होता है, ठीक है। तो इस पे माइनस वन का ऑक्सीडेशन स्टेट है। अब ये माइनस वन से कहाँ जा रहा है, जीरो पे जा रहा है। तो एक के लिए चेंज कितना है, एक का चेंज है, लेकिन इसके एक मोल में ऑक्सीजन कितने, दो हैं, तो आपको दो के लिए चेंज देखना पड़ेगा, तो आपको टोटल चेंज निकालना है, ठीक है, टोटल चेंज है, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन दो एटम्स हैं, तो दो के लिए चेंज देखना पड़ेगा, तो दो के लिए कितना चेंज हो जाएगा, दो का चेंज हो जाएगा। तो एन फैक्टर कितना हो गया इसका, टू हो गया। एन फैक्टर कितना हो गया, टू हो गया। तो हमने दोनों का एन फैक्टर निकाल लिया है, ठीक है। तो आपको पता है कि रिएक्शन में सबके बराबर बराबर इक्विवेलेंट्स रिएक्ट होते हैं, सबके बराबर बराबर इक्विवेलेंट्स रिएक्ट होते हैं। तो equivalents of, equivalents of hydrogen peroxide is equal to equivalents of K M N O four, है ना। रिएक्शन में तो सबके बराबर बराबर इक्विवेलेंट्स रिएक्ट होते हैं। अब इक्विवेलेंट्स कैसे निकालते हैं, देखो नॉर्मेलिटी इंटू वॉल्यूम, ये भी इक्विवेलेंट होता है, या वेट अपॉन में इक्विवेलेंट वेट, ये भी इक्विवेलेंट होता है, या वेट अपॉन में molar mass into N factor, ये भी इक्विवेलेंट होता है, या फिर मोल इंटू एन फैक्टर, ये भी इक्विवेलेंट होता है, या molarity into volume, molarity into volume into N factor, ये भी आपका इक्विवेलेंट होता है। तो इक्विवेलेंट निकालने के कई तरीके हैं। अब क्वेश्चन में जैसा दे रखा होगा उसी के अकॉर्डिंग आप लगा लेना भाई, ठीक है ना, बात समझ रहे हो। तो hydrogen peroxide के इक्विवेलेंट्स हैं, याद रखना, इक्विवेलेंट्स रखने, मिली इक्विवेलेंट्स नहीं रख रहा हूं मैं, आप मिली इक्विवेलेंट से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, मिली इक्विवेलेंट से भी कर सकते हो। जब हम मिली इक्विवेलेंट्स लिखते हैं तो वहां पे वॉल्यूम एमएल में लिखते हैं, ठीक है, वॉल्यूम किस में लिखते हैं, एमएल में। लेकिन जब हम इक्विवेलेंट्स लिखते हैं तो वहां पे हम वॉल्यूम किस में लिखते हैं, वॉल्यूम किस में लिखते हैं, यहां पर हम वॉल्यूम किस में लिखेंगे, लीटर में, ठीक है ना।
अगर दोनों जगह वॉल्यूम आ रहा है तो आप एमएल में कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, एमएल में कर लो, ठीक है, क्योंकि अगर आप चेंज करोगे लीटर में तो दोनों के थाउजेंड थाउजेंड डिवाइड होगा, कैंसिल हो जाएगा। लेकिन अगर एक का वॉल्यूम हो रहा है दूसरे का वॉल्यूम नहीं है, तब तो आपको चेंज करना पड़ेगा भाई, तब तो आपको चेंज करना पड़ेगा, नहीं तो गलत आ जाएगा, ठीक है। तो hydrogen peroxide का इक्विवेलेंट क्या होगा, देखो इसका वॉल्यूम दे रखा है, अगर मुझे नॉर्मेलिटी पता चल जाए तभी मैं इसका volume strength निकाल सकता हूं। तो ये क्या हो जाएगा, नॉर्मेलिटी इनटू वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना है ट्वेंटी अपॉन में एमएल को चेंज करूंगा, divided by thousand, divided by thousand is equal to, is equal to, आगे देखो यहाँ पर K M N O four, K M N O four का आपको वॉल्यूम दे रखा है और इसकी मोलारिटी दे रखी है, ठीक है। अब ये क्या होता है, normality into, normality into volume होता है। अब नॉर्मेलिटी से मोलारिटी कैसे निकालते हैं, मोलारिटी इंटू एन फैक्टर, ठीक है। उसकी मोलारिटी दे रखी है कितनी, zero point zero five, N factor कितना फाइव है, और इसका वॉल्यूम कितना है एटी, और एमएल को चेंज किया तो डिवाइडेड बाय थाउजेंड। क्योंकि यहाँ पे दोनों जगह वॉल्यूम यूज हो रहा है तो आप यहाँ पे वॉल्यूम को एमएल में भी छोड़ सकते थे, जरूरी नहीं लीटर में चेंज करना, आप एमएल में भी छोड़ दे सकते थे, क्योंकि यहाँ पे थाउजेंड थाउजेंड कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हो गया थाउजेंड थाउजेंड, ठीक है। तो नॉर्मेलिटी क्या हो गई, normality is equal to zero point zero five into five into eighty divided by कितना ट्वेंटी, डिवाइडेड बाय ट्वेंटी, ठीक है। तो फाइव से काटूंगा इसको तो चार आ जाएगा, चार से इसको काटूंगा तो ये ट्वेंटी हो गया, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करनी है फाइव अपॉन में हंड्रेड, फाइव अपॉन में हंड्रेड इंटू ट्वेंटी, ये है। तो देखो फाइव से काटा इसको, फाइव से काटा तो ये कितना हो जाएगा मेरा ट्वेंटी हो जाएगा, ट्वेंटी, और ट्वेंटी को ट्वेंटी से काटूंगा तो ये कितना हो जाएगा मेरा वन। तो इसकी जो नॉर्मेलिटी आ रही है वो कितनी आ रही है, वन आ रही है। नॉर्मेलिटी कितनी आ रही है, वन, ठीक है। तो इसका मतलब volume strength कितना आएगा, five point six into normality, मतलब फाइव पॉइंट सिक्स ही आ गई। तो आपका volume strength कितना आ जाएगा, volume strength, volume strength is equal to five point six into normality, normality कितनी है वन, तो आपका आ गया फाइव पॉइंट सिक्स volume strength, ये आपका volume strength आ गया। तो फाइव पॉइंट सिक्स मतलब बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। समझ गए, नोट कर लो, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। इसमें बस एक्स्ट्रा यही है आपका, यहाँ पे एन फैक्टर आपको कैलकुलेट करना है, तो रिएक्शंस आपको याद रखनी पड़ेंगे, रिएक्शंस आपको याद रखनी पड़ेंगे कि पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर जो होता है एसिडिक मीडियम में किस में कन्वर्ट होता है, एम एन टू पॉजिटिव में कन्वर्ट होता है। ऐसी अगर आपका वीक अल्कलाइन मीडियम होता है, ठीक है, वीक अल्कलाइन मीडियम होता है, तो किसमें कन्वर्ट होता है और स्ट्रॉन्ग अल्कलाइन मीडियम में किसमें कन्वर्ट होता है, ठीक है। वीक अल्कलाइन मीडियम मतलब न्यूट्रल मीडियम, तो वहां पे वो कन्वर्ट होता है एम एन ओ टू में, मैंगनीज डाइऑक्साइड में। और फिर आपका अगर स्ट्रॉन्ग अल्कलाइन मीडियम होता है तो वो कन्वर्ट होता है M N O four two negative में, मैग्नेट आयन में कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो एसिडिक मीडियम में इसका एन फैक्टर कितना होता है, पांच होता है। और आपका न्यूट्रल मीडियम हो या फिर आपका वीक अल्कलाइन मीडियम हो, वीक अल्कलाइन मीडियम, तो वहां पे इसका एन फैक्टर कितना होता है, प्लस सेवन से प्लस फोर पे जा रहा है, तो एक के लिए चेंज कितना आता है, तीन का आता है, ठीक है। और स्ट्रॉन्ग अल्कलाइन मीडियम में जो इसका एन फैक्टर होता है वो कितना होता है, वो प्लस सेवन से प्लस सिक्स पे जा रहा है, तो इसका एन फैक्टर कितना हो जाता है, वन हो जाता है, ठीक है। तो ये चीजें आपको याद रखनी पड़ेंगी, समझ गए? नोट करो और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नोट कर लिया सबने? देखो अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो जरा क्या कहता है। One gram sample of hydrogen peroxide solution containing X percentage of H two O two by weight है। मतलब आपको hydrogen peroxide का परसेंटेज बाय वेट दे रखा है, परसेंटेज बाय वेट। अब देखो सब कुछ लगा सकता है, जो चीज आप वहां कंसंट्रेशन में पढ़ रहे हो आप यहाँ पे भी, ठीक है ना, आपको यहाँ पे भी दे सकता है, ठीक है। तो इसलिए आपको एक एक लाइन का मतलब पता होना चाहिए, कौन क्या कहता है, ठीक है। परसेंटेज स्ट्रेंथ क्या चीज होती है, परसेंटेज बाय वेट क्या चीज होता है, ठीक है। परसेंटेज स्ट्रेंथ क्या लो है, परसेंटेज वॉल्यूम क्या लो, एक ही बात है, ठीक है, बात समझ रहे हो। लेकिन परसेंटेज वेट अलग होता है। इसका क्या मतलब हो जाएगा, एक्स परसेंटेज का मतलब क्या हो गया कि hundred gram, hundred gram hydrogen peroxide solution में, hundred gram hydrogen peroxide solution में आपका hydrogen peroxide कितना प्रेजेंट है, एक्स ग्राम प्रेजेंट है, एक्स ग्राम। अब इस सैंपल का वेट आपको दे रखा है एक ग्राम, तो एक ग्राम में आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो पहले तो उस एक्स परसेंटेज का मतलब लिख लो, तो आपको परसेंटेज है, परसेंटेज बाय मास दे रखा है, परसेंटेज बाय वेट क्वेश्चन में गिवन है, कितना है आपका, एक्स परसेंटेज है, एक्स परसेंटेज है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, means that, means that X gram of hydrogen peroxide, X gram of hydrogen peroxide, X gram of hydrogen peroxide is present, is present in hundred gram, hundred gram of hydrogen peroxide solution है, hydrogen peroxide solution है, इसमें आपका ये प्रेजेंट है। ये इसका मतलब होता है परसेंटेज बाय वेट का मतलब होता है। तो बताओ एक ग्राम में कितना होगा, तो देखो hundred gram hydrogen peroxide solution में आपका hydrogen peroxide कितना प्रेजेंट है, एक्स ग्राम प्रेजेंट है। तो एक ग्राम में कितना हो जाएगा, एक्स अपॉन में हंड्रेड, इतना ग्राम आपका प्रेजेंट होगा hydrogen peroxide. अब देखो आगे क्या कहता है, इतना वेट पता लग गया ना, रिक्वायर्स है X M L of K M N O four solution for complete oxidation के लिए अंडर एसिडिक कंडीशन। अभी रिएक्शन लिखवाई थी वहां पर, ठीक है। रिएक्शन क्या लिखवा रखी है मैंने, K M N O four प्लस में hydrogen peroxide in acidic medium converts into M N two positive plus में ओ टू। इसका एन फैक्टर कितना है? फाइव है, और इसका एन फैक्टर कितना है? टू है, ठीक है। तो requires X M L of K M N O four solution लगता है, ठीक है। आपको क्या बताना है? के एम एन ओ फोर की नॉर्मेलिटी बतानी है, कोई दिक्कत नहीं है, करते हैं भाई जरा, ठीक है। वेट मुझे पता ही लग गया है, तो क्या करता हूँ, दोनों के इक्विवेलेंट्स बराबर कर देता हूँ। तो equivalents of hydrogen peroxide, equivalents of hydrogen peroxide is equal to equivalents of K M N O four, K M N O four, दोनों के इक्विवेलेंट्स बराबर कर दिया। अब यहाँ पे hydrogen peroxide के इक्विवेलेंट्स हैं, क्या होंगे? अब इसकी, इसका ना तो मुझे क्या दे रखा है, ना तो नॉर्मेलिटी दे रखी है, ना तो इसका वॉल्यूम दे रखा है मुझे, ना तो नॉर्मेलिटी है ना तो वॉल्यूम है, कुछ नहीं है मेरे पास तो, ठीक है। अब इक्विवेलेंट का एक और फॉर्मूला होता है, क्या होता है? वेट अपॉन में इक्विवेलेंट वेट, ठीक है, वेट अपॉन में इक्विवेलेंट वेट। अब इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालते हैं? मोलर मास अपॉन में एन फैक्टर से निकालते हैं, मोलर मास अपॉन में एन फैक्टर। तो अब यहाँ पे देखो वॉल्यूम नहीं आ रहा है, लेकिन अगर यहाँ पे अकेला ये वॉल्यूम आएगा तो उसे आप उसमें कन्वर्ट करोगे लीटर में, क्योंकि ये इक्विवेलेंट है, मिली इक्विवेलेंट नहीं है, लीटर में चेंज करोगे, थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा आपको, ठीक है ना। पहले वाले केस में तो दोनों वॉल्यूम लग रहा था, इसलिए थाउजेंड थाउजेंड कैंसिल हो गया, लेकिन यहाँ पे एक का अलग तरीके से इक्विवेलेंट निकाला जा रहा है और दूसरे में आपका नॉर्मेलिटी इंटू वॉल्यूम से निकाला जा रहा है, ठीक है ना। तो वहां पे आपको लगाना पड़ेगा थाउजेंड। तो ये क्या हो जाएगा, वेट, कितना वेट इसका प्रेजेंट है, एक्स अपॉन में hundred divided by equivalent weight. अब इक्विवेलेंट वेट क्या होता है, मोलर मास अपॉन में एन फैक्टर। अब hydrogen peroxide का मोलर मास कितना होता है, चौंतीस ग्राम डिवाइडेड बाय दो, ये इसका एन फैक्टर हो गया, ठीक है। तो ये इसका इक्विवेलेंट हो गया, is equal to, is equal to K M N O four के इक्विवेलेंट से। अब देखो यहाँ पे हम के एम एन ओ फोर का एक्स एम एल यूज करते हैं for the complete oxidation of hydrogen peroxide solution, ठीक है। वो कहता है कि के एम एन ओ फोर की नॉर्मेलिटी बताओ, कोई दिक्कत नहीं है, कर लिया भाई, नॉर्मेलिटी इनटू वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना एक्स है, पर यहाँ पे वॉल्यूम ही अकेला है, यहाँ पे तो वॉल्यूम है ही नहीं, तो इसको तो आप लीटर में चेंज करोगे, तो डिवाइडेड बाय थाउजेंड, कितना आ गया, डिवाइडेड बाय थाउजेंड। अब इसको आप सॉल्व कर लो जरा, तो ये क्या आ जाएगा आपका टू ऊपर चल, मतलब इसको सत्रह ही लिख देता हूँ, सत्रह, ठीक है, नहीं कितना हो गया, सेवनटीन हो गया। अब ये हंड्रेड नीचे आएगा, हंड्रेड नीचे आएगा तो एक्स अपॉन में सेवनटीन हंड्रेड ये हो गया, is equal to normality into X upon में थाउजेंड, यही है भाई। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गई, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, ठीक है। तो नॉर्मेलिटी क्या होगी, normality is equal to ten upon में सेवनटीन, नॉर्मेलिटी क्या हो गया, टेन अपॉन में सेवनटीन। अब इसे आप सॉल्व कर लो तो ये कितना आ जाएगा, टेन डिवाइडेड बाय सेवनटीन, तो ये कितना आ गया मेरा, ये आ रहा zero point five eight eight normal, zero point five eight eight normal.
आप समझ गए? यहाँ पे एक्स से एक्स कैंसिल हो गया ना, और इसको मैंने कैंसिल किया तो ये सत्रह हो गया, और ये हंड्रेड नीचे आ गया तो सत्रह सौ हो गया। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गई, ये एक जीरो आपका बच गया, तो ये टेन इधर आ गया, टेन अपॉन में सेवनटीन हो गया, सही है। तो नॉर्मेलिटी क्या हो गया आपके, टेन अपॉन में सेवनटीन हो गए। कोई दिक्कत किसी को इसमें? सबको समझ में आ गया? नोट करो और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला question, next question, next question देखो जरा। For decolorization of one mole of K M N O four, K M N O four के एक मोल को डिकलराइज करना है। The required litre of thirty volume of H two O two in acidic medium, acidified medium, ये हमें बताना है कि भाई उसका कितना वॉल्यूम रिक्वायर्ड होगा ताकि इसका एक मोल क्या हो जाए, डिकलराइज कर जाए। कोई दिक्कत नहीं है भाई, volume strength आपको दे रखा है ना, volume Strenth, तो यहाँ से इसकी नॉर्मेलिटी निकाल सकते हो। तो hydrogen peroxide solution की नॉर्मेलिटी क्या हो जाएगी, नॉर्मेलिटी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, volume Strenth अपॉन में फाइव पॉइंट सिक्स है, ये इसकी नॉर्मेलिटी हो गई है, ठीक है। अब आप वही लगा लो भाई, जो पहले आप करते थे, equivalents of hydrogen peroxide is equal to equivalent of, equivalent of K M N O four, equivalent of K M N O four. तो hydrogen peroxide के इक्विवेलेंट क्या होंगे, hydrogen peroxide के इक्विवेलेंट से। अब यहाँ पर देखो इसका, इसकी नॉर्मेलिटी ये रही, वॉल्यूम मुझे निकालना है ये लीटर में, लीटर में निकालना, लीटर में, ठीक है। तो इसकी नॉर्मेलिटी क्या है, थर्टी अपॉन में फाइव पॉइंट सिक्स है, और वॉल्यूम तो मुझे लीटर में निकालना ही है भाई, ठीक है। अब यहाँ पे देखो के एम एन ओ फोर का एक मोल डिकलराइज करना है। अब इक्विवेलेंट्स क्या होते हैं, इक्विवेलेंट्स क्या होते हैं, इक्विवेलेंट जो है वो number of moles into N factor भी होता है, number of moles into N factor है, ठीक है। तो नंबर ऑफ मोल्स कितने, एक, एन फैक्टर कितना, फाइव है। तो आपका वॉल्यूम यहाँ पर इस hydrogen peroxide solution का कितना वॉल्यूम रिक्वायर्ड होगा ताकि आपका के एम एन ओ फोर का एक मोल डिकलराइज कर जाए, तो कितना वॉल्यूम आएगा, five into five point six upon में थर्टी। तो इसको काटूंगा तो ये छः में कट जाएगा, तो five point six divided by six है। तो इसको सॉल्व करूंगा तो कितना आ जाएगा, ये सॉल्व करने पे कितना आएगा, five point six divided by six है। तो ये कितना आ गया मेरा, ये जीरो पॉइंट नाइन फोर इतना आ जाएगा लगभग, कितना आ रहा है, जीरो पॉइंट नाइन फोर। तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, पहला ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। तो के एम एन ओ फोर के एक मोल को डिकलराइज करने के लिए hydrogen peroxide solution का कितना वॉल्यूम रिक्वायर्ड होगा, zero point nine four volume required होगा, इतना लीटर्स, इतने लीटर्स रिक्वायर्ड होगा, ठीक है, समझ गए। नोट करो फिर आगे करते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, टेंथ क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखो जरा, अगला क्वेश्चन।
Calculate the volume strength of hydrogen peroxide solution. If 50 ml of hydrogen peroxide solution is diluted with 50 ml of H2 water के साथ, ठीक है ना, 50 ml of H2O water के साथ हम इसका डाइल्यूशन कर रहे हैं। अब हम क्या कर रहे हैं, इस डाइल्यूटेड सॉल्यूशन का 20 ml ले रहे हैं, required 40 ml of M by sixty K two C R two O seven solution in the presence of H two S O four for complete reaction, मतलब एसिडिक मीडियम में ही चल रही है रिएक्शन, ठीक है। तो मुझे क्या करना, hydrogen peroxide solution का volume strength निकालना। पहले आप उसकी नॉर्मेलिटी निकाल लो, फिर हम उसका volume strength निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। चलो करते हैं, करते करते हैं, ठीक है। मैं ये कर, क्या करता हूँ, नीचे से स्टार्ट करता हूँ। नीचे से क्या है कि जो आपको डाइल्यूटेड सॉल्यूशन मिला है, देखो आपके पास hydrogen peroxide solution का एक, ठीक है ना, मतलब ये hydrogen peroxide का आपको एक सॉल्यूशन दिया गया है, 50 M L of H two O two solution है। आपने क्या किया, इसमें 50 M L of water add कर दिया, 50 M L of water add कर दिया, तो फाइनल सॉल्यूशन का वॉल्यूम कितना हो गया, 100 एम एल हो गया, ठीक है। जो आपको डाइल्यूटेड सॉल्यूशन मिला उसका वॉल्यूम कितना हो गया, 100 एम एल हो गया। अब उस 100 M L, 100 M L hydrogen peroxide solution में से आपने क्या किया, अपने एक्सपेरिमेंट के लिए इसका 20 एम एल वॉल्यूम ले लिया, 20 एम एल वॉल्यूम ले लिया, ठीक है, और उसको आप रिएक्शन करा रहे हो इसके साथ, ठीक है, इसके साथ इसकी रिएक्शन करा रहे हो फॉर कंप्लीट रिएक्शन के लिए, कंप्लीट रिएक्शन करा रहे हो एसिडिक मीडियम में, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, डाइल्यूशन के केस में मैंने आपको क्या बताया था, क्या बताया था कि भाई डाइल्यूशन का मतलब पहले क्या होता है, डाइल्यूशन का मतलब क्या होता है, एडिशन ऑफ वाटर। जनरली आपका जो भी सॉल्यूशन होता है वो वाटर में ही होता है, मतलब वाटर आपका सॉल्वेंट होता है। तो डाइल्यूशन का मतलब है एडिशन ऑफ वाटर, वाटर आप ऐड कर रहे हो, मतलब आप सॉल्यूशन के वॉल्यूम को क्या कर रहे हो, बढ़ा रहे हो। अगर सॉल्यूशन का वॉल्यूम बढ़ेगा मतलब उसका मास भी तो बढ़ेगा, ठीक है। तो सॉल्यूशन का वॉल्यूम बढ़ता है, सॉल्यूशन का मास बढ़ता है, और उसके कोरस्पॉन्डिंग सॉल्यूशन की जो कंसंट्रेशन होती है वो चेंज हो जाती है। तो सॉल्यूशन की जो कंसंट्रेशन है, मोलारिटी चेंज होती है, क्योंकि वॉल्यूम बढ़ रहा है तो मोलारिटी घट जाएगी, ठीक है। अब वॉल्यूम बढ़ रहा है तो नॉर्मेलिटी भी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। तो मोलारिटी घट जाती है, नॉर्मेलिटी घट जाती है, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हो, यहाँ पे डाइल्यूशन कर रहे हो तो सॉल्यूशन का मास भी तो चेंज हो रहा है, मतलब आपने सॉल्वेंट का मास ऐड करा, सॉल्वेंट का मास ऐड किया तो उसके कोरस्पॉन्डिंग उसकी जो मोलालिटी होती है, सॉल्यूशन की जो कंसंट्रेशन है मोलालिटी के टर्म्स में, वो भी तो चेंज होती है। तो ये सारी कंसंट्रेशन टर्म्स क्या होती हैं, डाइल्यूशन करने पे चेंज हो जाती हैं, ठीक है। सिर्फ क्या चेंज नहीं होता, जो सल्यूट के जो मोल्स होते हैं, जो सल्यूट का मास होता है वो डाइल्यूशन करने पे चेंज नहीं होता है। जितने उसके मोल्स है, जितने उसके मास पहले प्रेजेंट थे, आफ्टर डाइल्यूशन उतने ही रहते हैं। लेकिन डाइल्यूशन करने के बाद, डाइल्यूशन करने के बाद जो आपको सॉल्यूशन मिलता है, डाइल्यूटेड सॉल्यूशन है, उस डाइल्यूटेड सॉल्यूशन में से मान लो कि उसका जो वॉल्यूम है 500 ml है, आपने उसका कुछ स्मॉल वॉल्यूम निकाला, स्मॉल वॉल्यूम 20 ml या 50 ml, जो भी आप स्मॉल वॉल्यूम लेके जा रहे हो, ठीक है, तो उस स्मॉल वॉल्यूम का जो कंसंट्रेशन होगा वो वही होता है जो उसकी डाइल्यूटेड सॉल्यूशन की होती है। तो वहां पर उस स्मॉल वॉल्यूम के लिए उसकी कंसंट्रेशन सेम रहती है।
ठीक है, उसकी मोलारिटी सेम होगी, उसकी नॉर्मेलिटी उसके लिए सेम होगी, क्योंकि मोलारिटी है नॉर्मेलिटी ये कंसंट्रेशन है, और कंसंट्रेशन क्या होता है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है जो थर्मोडायनेमिक्स में आप पढ़ते हो। इंटेंसिव प्रॉपर्टी का मतलब है कि ऐसी प्रॉपर्टीज जो अमाउंट के इंडिपेंडेंट होती है, अमाउंट के इंडिपेंडेंट होती है। तो कंसंट्रेशन अमाउंट के इंडिपेंडेंट है, मोलारिटी इंडिपेंडेंट है, नॉर्मेलिटी इंडिपेंडेंट है, समझ गए, ठीक है ना। तो ये क्या इंडिपेंडेंट है, तो अगर आप स्मॉल वॉल्यूम लेके आओगे तो उसकी नॉर्मेलिटी या मोलारिटी चेंज नहीं होगी, लेकिन सल्यूट के मोल चेंज हो जाएंगे, यहाँ पे सल्यूट के मोल चेंज हो जाएंगे, ठीक है। एक लीटर या 500 एम एल में कुछ और प्रेजेंट थे, और अगर आप उसका स्मॉल वॉल्यूम लेके आते हो तो उसमें आपका ये कुछ और ही प्रेजेंट होगा, 20 एम एल में कुछ और प्रेजेंट होगा, 30 एम एल में कुछ और प्रेजेंट होगा। तो यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स चेंज होते हैं, लेकिन डाइल्यूशन करने पे सल्यूट के मोल्स में कोई चेंज नहीं आता या सल्यूट के मास में कोई चेंज नहीं आता। ये चीजें मैंने आपको पहले बता दी थी, ठीक है। तो आप क्या करो, पहले तो एक रिएक्शन लिख लो कि भाई hydrogen peroxide solution जो है वो K two C R two O seven के साथ किस तरीके से रिएक्शन करेगा। जैसे के वन ओ फोर आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, वैसे K two C R two O seven भी आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। वो क्या करेगा, hydrogen peroxide को ऑक्सीडाइज कर देगा ओ टू में, ठीक है, ओ टू में ऑक्सीडाइज कर देगा। तो K two C R two O seven plus में hydrogen peroxide है, hydrogen peroxide gives to, क्योंकि एसिडिक मीडियम में हो रहा है तो K two C R two O seven मतलब ये जो क्रोमियम होता है एसिडिक मीडियम में कन्वर्ट होता है सी आर थ्री पॉजिटिव में, प्लस में ये ऑक्सीडाइज करेगा किसके अंदर, ओ टू में, ठीक है। तो यहां पर आपका ये एज ए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और ये आपका एज ए रिड्यूसिंग एजेंट है, ये आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और ये आपका रिड्यूसिंग एजेंट है, ठीक है। अब इसका एन फैक्टर निकालते हैं, इसका एन फैक्टर निकालते हैं। अब देखो इसका एन फैक्टर कैसे निकालोगे, आपको ऑक्सीडेशन स्टेट पता होना चाहिए। तो यहाँ पे क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, प्लस सिक्स है, और ये माइनस वन, ये तो मैं पहले बता चुका हूं। एक के लिए क्या हो रहा है, ए, एक का चेंज है, दो के लिए कितना हो जाएगा, दो का, तो एन फैक्टर इसका कितना, टू। यहाँ पे इसका एन फैक्टर कितना होगा, देखो प्लस सिक्स से प्लस थ्री पे जा रहा है, तो एक के लिए चेंज कितना आ रहा है, तीन का चेंज आ रहा है, लेकिन इसके एक मोल में क्रोमियम के एटम्स कितने, दो हैं, तो आपको टोटल चेंज देखना पड़ेगा। तो दो के लिए कितना चेंज हुआ है, छह का, तो इसका एन फैक्टर कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। इसका एन फैक्टर क्या हो गया, सिक्स हो गया। तो हमने रिएक्शन कर ली है। अब आप क्या करो, दोनों के इक्विवेलेंट्स बराबर कर लो। तो equivalents of, equivalents of hydrogen peroxide is equal to equivalents of, equivalents of K two C R two O seven, K two C R two O seven, दोनों के इक्विवेलेंट्स हमने बराबर कर लिए हैं। अब यहाँ पे देखो के टू सी आर टू की मोलारिटी दे रखी है, उसका वॉल्यूम दे रखा है, ठीक है, और जो आपको डाइल्यूटेड सॉल्यूशन मिला है उसको आप ट्वेंटी एम एल वॉल्यूम पता है, ठीक है। तो आप क्या करो, उसकी नॉर्मेलिटी निकाल लो, नॉर्मेलिटी निकालो। तो नॉर्मेलिटी इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना है, ट्वेंटी एम एल, लीटर में चेंज कर दो तो थाउजेंड से डिवाइड कर दूंगा, इज इक्वल टू इसके इक्विवेलेंट्स क्या होंगे, इसके इक्विवेलेंट्स क्या होंगे, नॉर्मेलिटी इंटू वॉल्यूम, नॉर्मेलिटी तो दे नहीं रखी, मोलारिटी दे रखी है, तो कोई, कोई दिक्कत नहीं है, मोलारिटी इंटू एन फैक्टर आपकी नॉर्मेलिटी ही होती है। तो मोलारिटी कितनी है, वन बाई सिक्सटी, और एन फैक्टर कितना है इसका, सिक्स।
और वॉल्यूम कितना है मेरा 40। अब यहाँ पे दोनों जगह वॉल्यूम यूज हो रहा है, ठीक है। जब इसे आप लीटर में चेंज करोगे तो थाउजेंड से थाउजेंड कैंसिल हो जाएगा, तो आप यहाँ पे वॉल्यूम को एमएल में भी छोड़ सकते थे। वो तब होता है, वो तब आपको चेंज करना पड़ता है जब आपका एक जगह वॉल्यूम नहीं है और दूसरी जगह वॉल्यूम है, ठीक है, तब आपको वहां पे चेंज करना पड़ेगा, उसे लीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि मैं ये मिली इक्विवेलेंट्स नहीं लिख रहा हूं, ये इक्विवेलेंट्स लिख रहा हूं, और इक्विवेलेंट्स में वॉल्यूम लीटर में ही रखा जाता है, मिली इक्विवेलेंट्स में वॉल्यूम को एमएल में रखा जाता है, ठीक है। पर अगर दोनों जगह वॉल्यूम आएगा तो आप किसमें भी रख दो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इससे काटोगे तो ये दस हो जाएगा और एक जीरो से एक जीरो ये कैंसिल हो गया तो चार हो गया, ठीक है, चार। तो नॉर्मेलिटी इज इक्वल टू कितना हो गया, फोर अपॉन में ट्वेंटी, ठीक है। तो ये कितना आ गया, वन बाय फाइव, मतलब जीरो पॉइंट टू, कितना आ गया, जीरो पॉइंट टू आ गया। तो इसकी नॉर्मेलिटी कितनी आ रही है, जीरो पॉइंट टू आ रही है, मतलब जो आपको डाइल्यूटेड सॉल्यूशन मिला है, ठीक है, जिसका आपने ट्वेंटी एम एल लेके गए थे, ट्वेंटी एम एल लेके गए थे, उस डाइल्यूटेड सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी क्या है, जीरो पॉइंट टू है। मतलब आप इधर समझो, अब उल्टा चलो, अब आपको ये जो डाइल्यूटेड सॉल्यूशन है वो कैसे मिला था, जब आपने hydrogen peroxide solution का 50 एम एल डाइल्यूट करा था किसके साथ, 50 एम एल ऑफ वाटर के साथ, ठीक है। तो आपको जो फाइनल सॉल्यूशन की जो नॉर्मेलिटी है, जो कंसंट्रेशन है, वो कितनी है, जीरो पॉइंट टू है। लेकिन उस hydrogen peroxide की नॉर्मेलिटी कितनी है वो आप कैसे निकालोगे, वो कैसे निकालोगे, ठीक है, वो कैसे निकालोगे, आप डाइल्यूशन का फॉर्मूला लगा लो। तो N one into V one is equal to N two into V two, ठीक है। मुझे एन वन की वैल्यू निकालनी है, N one, N one into ये fifty is equal to N two, N two ये डाइल्यूटेड सॉल्यूशन की जो नॉर्मेलिटी है। अब बोलोगे ये जो नॉर्मेलिटी है तो ट्वेंटी एम एल की है, अरे भाई मैं आपको यही तो बता रहा हूं, जो आपको डाइल्यूटेड सॉल्यूशन मिला उस डाइल्यूटेड सॉल्यूशन में से आप उसका स्मॉल वॉल्यूम लेके गए, स्मॉल वॉल्यूम लेके गए, ट्वेंटी एम एल लेके गए, ठीक है। तो इसका मतलब उस ट्वेंटी एम एल का, उस ट्वेंटी एम एल की जो नॉर्मेलिटी होगी वही उसके डाइल्यूटेड सॉल्यूशन की भी नॉर्मेलिटी होगी, क्योंकि जब हम स्मॉल वॉल्यूम ले जाते हैं तो आपका सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन तो चेंज ही नहीं होती है, क्योंकि ये इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो इसकी जो नॉर्मेलिटी होगी, जो इसका कंसंट्रेशन होगा, वही उसके डाइल्यूटेड सॉल्यूशन की भी होगी। तो डाइल्यूटेड सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी तो मुझे पता है कितनी है, जीरो पॉइंट टू है, और इसका वॉल्यूम कितना है, हंड्रेड एम एल है, कितना है, हंड्रेड एम एल। तो इससे काटोगे तो ये टू हो गया, तो एन वन की वैल्यू मतलब hydrogen peroxide solution की नॉर्मेलिटी कितनी आ गई, जीरो पॉइंट फोर आ गई, कितनी, जीरो पॉइंट फोर आ गई, ठीक है, बात समझ रहे हो। अब आपको क्या करना है, इसका volume strength निकालना है। तो नॉर्मेलिटी तो मैंने पता कर लिया, volume strength निकाल लो अब जरा। तो volume strength क्या हो जाएगा, volume strength, volume strength is equal to five point six into इसकी नॉर्मेलिटी कितनी है, जीरो पॉइंट फोर, ठीक है। आप इसको मल्टीप्लाई करो तो कितना आ जाएगा भाई, कितना आएगा, 5.6 इंटू 0.4, तो कितना आ गया मेरा 2.24। ठीक है, ये इसका volume strength होगा। इतनी बात समझ आ गई है? नोट करो फटाफट। दो क्वेश्चन और करेंगे, अच्छे क्वेश्चन हैं, प्योरिटी के क्वेश्चन हैं। कर लिया सबने? चलो आओ अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है। 40 ग्राम ऑफ बेरियम परमैंगनेट है, इसका मोलर मास हमें दे रखा है, 375 सैंपल है, कंटेनिंग सम इनर्ट इंप्योरिटीज है इसमें। In acidic medium is completely reacted with 125 ml of 33.6 volume of hydrogen peroxide है। What is the percentage purity of the sample? आपको परसेंटेज प्योरिटी बतानी है, मतलब इस 40 ग्राम के अंदर, इस 40 ग्राम में आपका ये कंपाउंड कितना प्रेजेंट है। वैसे तो इस 40 ग्राम सैंपल में आपका इंप्योरिटी भी, कंपाउंड भी है और इंप्योरिटी भी है, पर इंप्योरिटी का भी रिएक्शन तो करती नहीं है। hydrogen peroxide क्या करेगा, इसको आपको यहाँ पे ये जो परमैंगनेट आयन है ये क्या करेगा आपका, रिड्यूस करेगा, ठीक है ना, रिड्यूस करेगा मतलब hydrogen peroxide क्या करेगा, इसको रिड्यूस करेगा, इसको रिड्यूस करेगा, ठीक है, बात समझ रहे हो? तो कर लेते हैं भाई जरा। तो मान लेते हैं कि बेरियम परमैंगनेट का 40 ग्राम में कितना है, एक्स ग्राम प्रेजेंट है, कितना, एक्स ग्राम। तो let the mass of, let the mass of barium permanganate है, बेरियम परमैंगनेट कितना है, एक्स ग्राम है। इस 40 ग्राम में कितना ये प्रेजेंट है, एक्स ग्राम, बाकी का क्या है आपका इंप्योरिटी है, 40 माइनस एक्स ग्राम आपका इंप्योरिटी है, ठीक है। तो वेट मुझे पता है इसका, एसिडिक मीडियम में is completely reacted with 125 ml of ये, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बराबर बराबर इक्विवेलेंस कर लो। तो equivalence of hydrogen peroxide, equivalence of hydrogen peroxide is equal to क्या हो जाएगा, equivalence of barium permanganate है, बेरियम परमैंगनेट है, ठीक है। और इसका एन फैक्टर क्या होगा, देखो बेरियम जो है प्लस टू के ऑक्सीडेशन स्टेट पे, तो मैग्नीशियम यहाँ पे चेंज होगा, प्लस सेवन से किस में जाएगा, प्लस टू में जाएगा एसिडिक मीडियम में, तो, तो वहां पे चेंज क्या जाएगा। अब यहां पर देखो जरा, यहां पर ये टोटल एक मोल में कितने हैं, दो हैं, तो एक के लिए चेंज कितना था, पांच का, तो दो के लिए चेंज कितना हो जाएगा, दस का चेंज हो जाएगा। तो इसका ध्यान रखना, इसका ध्यान आप रखना, ठीक है ना। एक के लिए चेंज कितना हो जाएगा, पांच का, लेकिन एक मोल में कितना है ये, ये तो दो है ना, तो दो के लिए मतलब टोटल चेंज देखना पड़ेगा, तो दस हो जाएगा आपका, ठीक है। एन फैक्टर इसका दस है। चलो इसका करते हैं जरा। तो भाई मुझे वॉल्यूम दे रखा है, पहले तो इसकी नॉर्मेलिटी बता दो जरा। नॉर्मेलिटी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, volume strength है 33.6 है अपॉन में 5.6 है, ये इसकी नॉर्मेलिटी हो गई है। तो यहाँ पे रख दो इसे 33.6 अपॉन में 5.6 है, और इसका वॉल्यूम दे रखा 125 एम एल। चेंज कर लेता हूँ लीटर में, ठीक है, लीटर में चेंज कर दिया, 1000 से डिवाइड कर दिया, ठीक है।
आगे आ जाओ। अब इसका भी आपको इक्विवेलेंट लिखना है, तो इसका तो मुझे कुछ दे ही नहीं रखा, ना तो नॉर्मेलिटी है ना तो वॉल्यूम है, पर इक्विवेलेंट हम और भी तरीके से निकालते हैं। कैसे निकालते हैं इक्विवेलेंट, हम कैसे निकालते हैं? वेट अपॉन में इक्विवेलेंट वेट। अब इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालोगे? मोलर मास अपॉन में एन फैक्टर, ऐसे निकालोगे। तो इसका वेट कितना हमने माना था एक्स ग्राम अपॉन में इक्विवेलेंट वेट। इक्विवेलेंट वेट क्या होगा? मोलर मास। मोलर मास कितना है? 375। कितना भाई? 375। और एन फैक्टर कितना है इसका? 10 है, तो एन फैक्टर से डिवाइड करूंगा तो ऊपर चला जाएगा 10। ये आ गया मेरा, ठीक है। तो यहां से एक्स की वैल्यू निकाल लो, यहां से एक्स की वैल्यू कैलकुलेट कर लो। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये इसको सॉल्व करेंगे तो भाई, तो 33.6 इंटू 125, ठीक है, इंटू तीन सौ पिचहत्तर, तीन सौ पिचहत्तर अपॉन में, अपॉन में 5.6 इंटू 10। सही है भाई, बिल्कुल ठीक है। इसको उठा के इधर ले गए और ये नीचे आ गया। अब इसे सॉल्व कर लेते जरा एक बार। ये तो नीचे क्या हो जाएगा, 56 हो जाएगा। और, और ये अच्छा ये, ये 1000 भी तो है भाई, तो, अ, एक जीरो और ये 3, तो टोटल कितनी हो गई है, चार जीरो, चार जीरो है मेरे पास है, ठीक है। अब यहां से अगर ये हटाता हूं एक्स 33.6 इंटू 125 इंटू तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ पचहत्तर। अगर मैं इसका डेसिमल हटाता हूं तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो गया 56 इंटू 1000, सही है। अब इसे आप सॉल्व करो तो 33.6 इंटू 125 ये आ गया इंटू 375, ठीक है। तो ये आ रहा है मेरा कितना, 1575 इंटू टेन की पावर थ्री अपॉन में 56 इंटू टेन की पावर में 3, तो ये तो कैंसिल हो गया, ठीक है। अब इसे 56 से डिवाइड कर लो, 1575 को डिवाइड कर रहा हूँ 56 से, तो ये कितना आ गया मेरा, 28 आ गया। कितना, 28.125 ग्राम। मतलब वो 40 ग्राम में ये कंपाउंड कितना प्रेजेंट है, 28.125 प्रेजेंट है। तो प्योरिटी बतानी है आपको, प्योरिटी, तो परसेंटेज प्योरिटी क्या हो जाएगी भाई, जितना मास इसका प्योर प्रेजेंट है डिवाइडेड बाय इम्प्योर सैंपल का मास है, ठीक है, इंटू 100 कर दो, तो परसेंटेज प्योरिटी क्या हो जाएगी, परसेंटेज प्योरिटी क्या हो जाएगी, 28.125 डिवाइडेड बाय 40 इंटू 100, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल कर दिया, ठीक है, डेसिमल इधर हटाऊंगा तो फिर ये जीरो भी कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा 281.25 डिवाइडेड बाय 4। अब इसे सॉल्व कर लो भाई, तो 281.25 डिवाइडेड बाय 4, तो ये कितना आ गया मेरा, ये आ रहा है 70.3125 परसेंटेज है, ठीक है। तो 70.3125 परसेंटेज, तो बताओ कौन सा ऑप्शन सही है भाई, 70.31, ये भी ऑप्शन मेरा करेक्ट है। सबको समझ में आ गया ये वाला क्वेश्चन परसेंटेज प्योरिटी का, कहाँ पढ़ा था हमने, स्टोकोमेट्री में पढ़ रहा, ओ, मतलब अभी स्टोकोमेट्री अभी आने वाली है परसेंटेज प्योरिटी में, ठीक है ना, वहीं पे पढ़ते हैं, स्टोकोमेट्री में करते हैं, समझ रहे हो, percentage purity and percentage yield है, तो ये स्टोकोमेट्री में आता है, लिमिटिंग रिएजेंट ये सब, ठीक है। तो परसेंटेज प्योरिटी कुछ नहीं है भाई, उस इम्प्योर सैंपल में कितना प्रेजेंट है, ठीक है। तो mass of pure sample, mass of pure compound divided by mass of impure sample into 100, समझ गए। नोट करो, लास्ट क्वेश्चन करते हैं, तो ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा volume strength of hydrogen peroxide solutions के ऊपर क्वेश्चन है, ठीक है, समझ गए। फिर नेक्स्ट क्लास में करेंगे परसेंटेज लेवलिंग ऑफ ओलियम, उसके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे। चलो स्क्रीनशॉट ले लो और फिर लास्ट क्वेश्चन करते हैं। लास्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो, अगला question, next question. The purity of H2O2 in a given sample is 85% दे रखा है। Calculate the weight of impure sample of hydrogen peroxide. अब इम्प्योर सैंपल का वेट पूछ रहा है और आपको बता रहा है कि भाई 85% प्योर है, 85% क्या है, प्योर है, ठीक है, समझ रहे हो। तो इस 85% प्योर का मतलब क्या हो जाएगा कि अगर आपका 100 ग्राम सैंपल होगा, उस 100 ग्राम में ये कितना होगा, 85 ग्राम होगा। कितना होगा, 85 ग्राम होगा। तो मान लो कि उस सैंपल का वेट कितना है, एक्स ग्राम, तो उस एक्स ग्राम सैंपल के अंदर, एक्स ग्राम सैंपल के अंदर आपका hydrogen peroxide कितना प्रेजेंट होगा, निकाल लो भाई। आपको प्योरिटी कितनी दे रखी है, 85% की दे रखी है, मतलब आपका 100 ग्राम सैंपल में ये कितना प्रेजेंट है, 85 ग्राम प्रेजेंट है। तो मान लो कि आपका एक्स ग्राम में कितना, ब-, ब-, वो सैंपल का वेट कितना मानो, एक्स ग्राम, तो एक्स ग्राम में निकाल लो। तो पहले 1 ग्राम का देख लो, 85 डिवाइडेड बाय 100, तो एक्स ग्राम में कितना हो जाएगा, 85 इंटू एक्स अपॉन में 100। तो आपका x gram of impure sample, x gram of impure sample के अंदर hydrogen peroxide कितना प्रेजेंट है, इतना प्योर मेरा प्रेजेंट है, ठीक है। अब आगे देखो, आप क्या करते हो, which requires 10 ml of M by 5 KMnO4 solution in acidic medium। अब दोनों के इक्विवेलेंट्स बराबर कर दो, तो equivalents of hydrogen peroxide is equal to equivalents of, equivalents of KMnO4। सही है भाई। Hydrogen peroxide के इक्विवेलेंट्स कैसे निकालोगे, hydrogen peroxide का वेट ये रहा और डिवाइडेड बाय इसका इक्विवेलेंट वेट है, तो 85 इंटू एक्स अपॉन में 100, ठीक है, अपॉन में 100, ये क्या हो गया, इसका वेट हो गया डिवाइडेड बाय इसका इक्विवेलेंट वेट है, इक्विवेलेंट वेट है 17 is equal to, is equal to, यहाँ पे देखो इसकी मोलारिटी दे रखी है 1/5 और एन फैक्टर कितना है इसका 5 है, एन फैक्टर कितना है? फाइव है, और वॉल्यूम कितना है? टेन, लेकिन एम एल में लीटर में चेंज कर देता हूँ, थाउजेंड से डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, तो वन अपॉन में हंड्रेड बच गया मेरा, ठीक है। यहाँ देखो जरा, एक्स क्या जाएगा आपका, एक्स है, ये आपका होगा सत्रह सौ, सत्रह सौ इधर जाएगा, तो ये हो गया मेरा सत्रह सौ अपॉन में हंड्रेड, ठीक है। और नीचे आएगा पिचासी, नीचे कितना आ गया पिचासी, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ठीक है। सत्रह से इसे काटूंगा तो ये कितना हो जाएगा मेरा, पाँच हो जाएगा, ठीक है ना। सत्रह पंजे पिचासी तो होता है, तो ये कितना आ गया मेरा, ये आ गया जीरो पॉइंट टू ग्राम। तो उस सैंपल का वेट कितना होगा, जीरो पॉइंट टू ग्राम होगा, ठीक है। तो उस सैंपल का वेट कितना होगा, टू ग्राम होगा। समझ गए? कोई दिक्कत किसी को इसमें? तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, बी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। तो ये था आपका volume strength and percentage strength of hydrogen peroxide solution, perhydrol solution भी बोलते हैं। तो इसके बेसिस पे ये बारह क्वेश्चंस थे। तो आज की क्लास में हम इतना ही कर रहे हैं, नेक्स्ट क्लास में हम परसेंटेज लेवलिंग ऑफ वॉल्यूम करेंगे, ठीक है, परसेंटेज लेवलिंग ऑफ वॉल्यूम, और उसके बाद फिर हार्डनेस ऑफ वाटर। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, गुड बाय।